हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Raoult's law special case of Henry law. मतलब राउल्ट्स लॉ हेनरी लॉ का ही क्या होता है, एक स्पेशल केस होता है। हमें पहले से पता है कि राउल्ट्स लॉ होता है P one equal to P naught one X one, अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। और हेनरी लॉ होता है P equal to K H X. मतलब दोनों में ही क्या है, पार्शियल प्रेशर इसमें भी directly proportional to mole fraction है और इसमें भी partial pressure directly proportional to mole fraction है। लेकिन इन दोनों में डिफरेंस क्या है, एक तो हेनरी लॉ गैस के लिए है और ये हमारे लिक्विड सॉल्यूशन के लिए है। दूसरा क्या होता है, इसका जो कांस्टेंट है वो पी नॉट वन है और इसका जो कांस्टेंट है वो के एच है। यानी दोनों ही केस के अंदर partial pressure is directly proportional to the mole fraction, but both the differ only proportionality constant. दोनों में डिफरेंस किसका है, केवल प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी सीबीएसई में पूछा गया है कि how to determine the Raoult's law a special case of Henry law, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Raoult's law for volatile substance या Raoult's law for non volatile substance. जब हमारे पास क्या है, एक लिक्विड वोलेटाइल है और एक एक जो सबस्टांस डाला वो नॉन वोलेटाइल है, ठीक है। तो हमारा जो राउल्ट्स लॉ होगा वो उस सॉल्यूशन के अंदर, ठीक है ना, जो वोलेटाइल लिक्विड है, जो वोलेटाइल लिक्विड है, ठीक है ना, तो उसका जो वेपर प्रेशर होगा each volatile component in the solution is directly proportional to its mole fraction. यहाँ से जो मतलब क्या है, मोल फ्रैक्शन और क्या है पार्शियल वेपर प्रेशर में जो रिलेशन आएगा वो क्या आएगा कि जिस सॉल्यूशन के अंदर जिस लिक्विड, जो लिक्विड हमारा वोलेटाइल है, जो लिक्विड हमारा वोलेटाइल है उसका जो वेपर प्रेशर होगा, ठीक है ना, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके मोल फ्रैक्शन के। जो नॉन वोलेटाइल है, ठीक है, उस पर राउल्ट लॉ अप्लाई नहीं होता है, केवल किस पे अप्लाई होगा, जो वोलेटाइल लिक्विड है, ठीक है ना। तो वोलेटाइल लिक्विड का जो वेपर प्रेशर होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके मोल फ्रैक्शन के। तो हमारा जो मान लीजिए मेरा पी वन है वोलेटाइल, जो वोलेटाइल लिक्विड है वो मेरा आ, उसका पार्शियल वेपर प्रेशर कौन सा है, पी वन है। तो पी वन इक्वल टू क्या, P one directly proportional to क्या हो जाएगा, एक्स वन के। और यहाँ से मैं एक कांस्टेंट ले आऊँगा जिसे पी नॉट वन बोलूँगा, तो पी वन इक्वल टू हो जाएगा P naught one X one, ठीक है। तो इसको भी आप पढ़ सकते हो और इसका ग्राफ इस प्रकार से आएगा जैसे कि पहला ग्राफ आया था, बिल्कुल similar, vapour pressure versus mole fraction एक स्ट्रेट लाइन, और ये होगी पी नॉट वन, राइट। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इसमें types of liquid liquid solution. यदि राउल्ट्स लॉ के बाद, राउल्ट्स लॉ को कंप्लीट पढ़ने के बाद, ठीक है, हमारा एनसीईआरटी का जो नया टॉपिक है, जो नेक्स्ट टॉपिक है, वो है types of liquid liquid solution. यानी लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ideal solution, एक होता है non ideal solution, राइट। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि ideal solution क्या होता है, उसके बाद नॉन ideal solution क्या होता है।
सबसे पहले ideal solution वो होंगे the solution which obey Raoult's law over the entire range of concentration are known as ideal solution. मतलब ऐसे सॉल्यूशन जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं, किसी भी कंसंट्रेशन में उनको मिक्स किया जाए, ठीक है, वो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करेंगे, उनको क्या बोला जाएगा, ideal solution. यानी उनका जो मोल फ्रैक, उनका जो पार्शियल वेपर प्रेशर होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके मोल फ्रैक्शन के। <clears throat> फॉर एग्जाम्पल, आपको एग्जाम्पल याद रखने हैं, ठीक है। सबसे पहले तो ideal solution की डेफिनेशन आती है, फिर उसके एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं। नॉर्मल हेक्सेन, नॉर्मल हेप्टेन जो है वो ideal solution का एग्जाम्पल है। Bromoethane, chloroethane, benzene, toluene, chlorobenzene, bromobenzene, ये चारों एग्जाम्पल किसके हैं, ideal solution के। मतलब इन दोनों को, दोनों कंपोनेंट जैसे बेंजीन और टॉलुइन मैंने किसी भी रेशियो में मिला दिए, आ रहा है, तो उनका जो क्या होगा, पार्शियल वेपर प्रेशर होगा उनके मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो इसलिए क्या है, ये फॉलो करते हैं ideal राउल्ट्स लॉ को, इसलिए बोला जाता है इनको ideal solution. अब प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं ideal solution की। यदि हम किसी ideal solution की बात करें तो यदि हमने उन दोनों सबस्टांस को मिलाया है या दोनों लिक्विड को मैंने मिलाया है, तो उनके बीच में ना तो एनर्जी रिलीज होनी चाहिए और ना ही एनर्जी एब्जॉर्ब होनी चाहिए। मान लीजिए पहले एनर्जी एक की फिफ्टीन किलो जूल है, एक की ट्वेंटी फाइव है, और दोनों को, दोनों को मिलाने, जब दोनों को मिलाया, ठीक है ना, तो कितनी आनी चाहिए हमारे पास, फोर्टी आनी चाहिए। तो पहले फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव और फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी फाइव कितना हुआ, फोर्टी। तो फोर्टी माइनस फोर्टी क्या आ गया, जीरो। मतलब क्या है, ना तो उसमें हीट रिलीज होनी चाहिए ना हीट एब्जॉर्ब होनी चाहिए, यदि वो हमारे क्या है, ideal solution है तो। और दूसरा क्या है, उनके दोनों को जब हमने मिक्स किया, ठीक है ना, तो उनके मिक्सचर का जो वॉल्यूम आना वो भी कैसा आना चाहिए, उनका अंतर भी जीरो आना चाहिए। यानी पहले जो वॉल्यूम होना चाहिए, ठीक है, और मिक्सचर के बाद जो मिक्सिंग के बाद जो वॉल्यूम आना चाहिए वो भी कैसा आना चाहिए, सेम आना चाहिए। जैसे मान लीजिए मेरे पास दस एम एल बेंजीन है और तीस एम एल मेरे पास टॉलविन है, दोनों को मैंने मिक्स किया, राइट, तो टोटल जो सम वॉल्यूम का आना चाहिए वो कितना आना चाहिए, फोर्टी एम एल, ठीक है ना। तो थर्टी प्लस टेन और बराबर क्या हो जाएगा, फोर्टी। तो फोर्टी माइनस फोर्टी कितना आ जाएगा, जीरो। मतलब कोई वॉल्यूम में चेंज नहीं आना चाहिए। जब हम दोनों को मिला रहे हैं ना तो उनके वॉल्यूम में भी कोई चेंज नहीं आना चाहिए। तीसरा पॉइंट क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। यदि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मान लीजिए बेंजीन बेंजीन के कंपोनेंट में और टॉलविन टॉलविन के कंपोनेंट के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बराबर होना चाहिए, force of attraction between benzene and toluene, ठीक है ना। मतलब जब दोनों को मिलाया गया, ठीक है, मिलाने से पहले और मिलाने के बाद उनके जो इंडिविजुअल कंपोनेंट के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी बराबर होना चाहिए और मिलाने के बाद भी कैसा होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। यानी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उनके बीच में ना तो घटना चाहिए ना ही बढ़ना चाहिए मॉलिक्यूल्स के बीच में, ठीक है, उसे बोला जाएगा क्या, ideal solution, ठीक है। और ideal solution में क्या है, ideal solution में हमारा क्या है, जो कंपोनेंट वन है यानी P one equal to P naught one X one होना चाहिए, P naught one X one होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम ये लिख सकते हैं कि जो हमारा क्या है पॉइंट नंबर फोर हो जाएगा, वो फोर क्या पॉइंट हो जाएगा कि हमारा जो पी वन है, पी वन हमारा हो जाएगा P naught one X one and जो पी टू है हमारा वो हो जाएगा P naught two X two, और जो पी टी है हमारा वो क्या हो जाएगा P naught one plus bracket में P naught two minus P naught one और ब्रैकेट के बाद क्या आ जाएगा एक्स टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्या है हमारा फॉलो होना चाहिए, राइट। अब इसको एक्सप्लेन करने के लिए हमने दो कंपोनेंट ले लिए, एक कंपोनेंट ए एक कंपोनेंट बी, उन दोनों को हमने मिक्स किया। मिक्स करने में हमने देखा कि if the intermolecular force of attraction between A component, मतलब हमारे पास एक बीकर था, एक दूसरा बीकर है, एक बीकर में बेंजीन है, एक बीकर में टॉलविन है, तो उनके बीच में लगने वाला, जैसे बेंजीन बेंजीन के मॉलिक्यूल के बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और टॉलविन टॉलविन के बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो नियरली इक्वल होना चाहिए किसके, जो बेंजीन और टॉलविन के बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। मतलब क्या है, force of attraction individual component के बीच में जब वो अपने अपने मॉलिक्यूल के साथ जुड़े हुए हैं, या फिर जब वो दोनों एक दूसरे से मिला दिए, जब दोनों आपस में जुड़े, तो उनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो इक्वल होना चाहिए। यदि ऐसा है तो सॉल्यूशन बनेगा हमारा ideal, और यदि हमारी ये सारी कंडीशंस फॉलो हो रही हैं, राइट। ideal solution शो करते हैं, जैसा ग्राफ हमारा किसका होता है राउल्ट्स लॉ का, बिल्कुल सिमिलर ग्राफ किस किसका होता है ideal solution का। जो मैंने मैंने राउल्ट लॉ का ग्राफ बनाया हुआ है, ठीक है, तो आप उस ग्राफ को देख सकते हो, ठीक है। ideal solution का जैसा ग्राफ होगा ऐसा ही ग्राफ किसका होगा हमारा राउल्ट्स लॉ का, राइट। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इसके अंदर non ideal solution. अब non ideal solution क्या होते हैं भाई, ideal क्या होते हैं जो राउल्ट लॉ को फॉलो करते हैं, तो नॉन ideal क्या हो जाएंगे जो राउल्ट लॉ को फॉलो नहीं करेंगे। तो the solution which do not follow Raoult's law over the entire range of concentration are known as non ideal solution. मतलब दो सॉल्यूशन को यदि मैं किसी भी कंसंट्रेशन में मिलाऊं, ठीक है, तो वो आ, आपके क्या है राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करते हैं, तो उसको क्या बोला जाएगा non ideal solution, ठीक है। जैसे इथेनॉल में वाटर डाला, एच एन ओ थ्री में वाटर डाला, एच सी एल में वाटर डाला, ठीक है, तो ये non ideal solution बनाएंगे। अब प्रॉपर्टी क्या होती है नॉन ideal की, हम कैसे पहचानेंगे भाई ये नॉन ideal है? तो एक तो क्या है, उनके जो दो कंपोनेंट को मिक्स किया तो उनकी जो एंथैल्पी चेंज होता है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होता। ज़ीरो के इक्वल का मतलब हुआ कि या तो वहाँ से एनर्जी ही रिलीज होती है या एनर्जी क्या होती है एब्जॉर्ब होती है। या तो उन दोनों को मिलने का प्रोसेस एंडोथर्मिक होता है या उन दोनों को मिलने का प्रोसेस एक्सोथर्मिक होता है। दूसरा आती है बात वॉल्यूम चेंज की। वॉल्यूम चेंज जब ऐसा होगा तो क्या होगा, हो सकता है कि दो कंपोनेंट को मिलाने पर वॉल्यूम बढ़ सकता है सॉल्यूशन का, या फिर वॉल्यूम घट सकता है। तो इसमें क्या है, वॉल्यूम भी जीरो नहीं होगा, ठीक है। और ना ही इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बराबर होगा। जब ये सब तीन सारी चीज़ें बराबर नहीं होती हैं तो सॉल्यूशन हमारा क्या है, नॉन ideal solution की कैटेगरी के अंदर आता है, ठीक है। तो ज़्यादातर जो सॉल्यूशन होते हैं वो नॉन ideal होते हैं, राइट। अब क्या होता है, द वेपर प्रेशर जो होगा नॉन ideal solution का वो या तो ज़्यादा होगा या फिर कम होगा। जो भी राउल्ट्स लॉ के अनुसार वेपर प्रेशर आता है या तो उससे ज़्यादा होगा या फिर क्या होगा, कम होगा, ठीक है। अब ये नॉन ideal solution जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, या ये नॉन ideal solution हमारे दो प्रकार की डेविएशन दिखाते हैं राउल्ट्स लॉ से, ठीक है। राउल्ट्स लॉ से क्या दिखाते हैं, टू टाइप्स की डेविएशन। एक तो होता है हमारा positive deviation, क्या होता है, पॉजिटिव, और दूसरी होती है नेगेटिव डेविएशन। अब क्वेश्चन आता है ये positive deviation क्या होती है। तो positive deviation का मतलब है कि if the vapour pressure of the solution is higher than the predict by the Raoult's law to show positive deviation, यानी वो सॉल्यूशन सारे positive deviation शो करेंगे जिसमें वेपर प्रेशर जो हो जाएगा सॉल्यूशन का वो बढ़ जाएगा, वो ज़्यादा हो जाएगा जितना राउल्ट्स लॉ ने प्रिडिक्ट किया था, ठीक है ना, जितना राउल्ट लॉ के द्वारा प्रिडिक्ट हुआ उससे ज़्यादा होगा, तब हमारे positive deviation शो करेंगे। जैसे इथेनॉल को पानी में डालिए, ठीक है, positive deviation शो करेगा। कार्बन डाइसल्फाइड को एसीटोन में डालिए, positive deviation शो करेगा, ठीक है। या फिर आप एसीटोन प्लस बेंजीन का सॉल्यूशन है, या मीथेनॉल प्लस वाटर का सॉल्यूशन है, या C C L four plus benzene का सॉल्यूशन है, या C C L four plus chloroform का सॉल्यूशन है। जितने भी ये सारे मैंने क्या है एग्जाम्पल बताई, ये सब क्या है positive deviation दिखाते हैं। अब positive deviation का रीज़न क्या होता है कि भाई positive deviation क्या होती है, वेपर प्रेशर क्यों ज़्यादा आता है। इसलिए ज़्यादा आता है क्योंकि it is due to the intermolecular force of attraction between A A and B और बी, यानी ए ए के बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ए कोई भी हो सकता है इनमें से लिक्विड, बी कोई भी हो सकता है, यानी मीथेनॉल मीथेनॉल के बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और वाटर वाटर के बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पहले होता है ज़्यादा, लिख रहा है इज मोर। लेकिन जब दोनों को मिला दिया जाएगा, मतलब जब मीथेनॉल में पानी मिला दिया जाएगा या पानी में मीथेनॉल मिला दिया जाएगा, तब वह जो वेपर, जब उनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो होगा कम। जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पहले ज़्यादा था, जब वो अकेले अकेले थे, आ रहा है अपने अपने मॉलिक्यूल्स के साथ, लेकिन जब वो एक साथ आए तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ गया। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ने से क्या बढ़ जाएगा, वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा, और वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा तो क्या शो करेगा, positive deviation, राइट, ठीक है। क्योंकि वेपर प्रेशर फिर क्या है, उसकी वेपर में जाने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी, क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पहले ज़्यादा था, बाद में कम हो गया, अब आसानी से वेपर में जा सकता है ऊपर, राइट। ये होता है positive deviation का रीजन। अब फिर प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, जो सॉल्यूशन positive deviation शो करते हैं उसमें क्या होता है कि जो सॉल्यूशन की जो एंथैल्पी है, ठीक है, वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है ना। सॉल्यूशन की एंथैल्पी बढ़ जाती है, सॉल्यूशन का वॉल्यूम बढ़ जाता है, ठीक है, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पहले ज़्यादा होता है और बाद में क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो ग्राफ हमारा राउल्ट लॉ का ग्राफ तो हमारा ये है डॉटेड लाइन वाला, ठीक है ना, ये डॉटेड लाइन वाला राउल्ट लॉ का ग्राफ है। तो positive deviation में वेपर प्रेशर बढ़ जाता है, तो फिर ये ग्राफ ऊपर की तरफ आएगा ऐसे करके, ठीक है ना। तो तीनों ही पॉइंट क्या हो जाएंगे, इस प्रकार से आप रिप्रेजेंट करोगे। तो ग्राफ ये positive deviation का है, ठीक है। जो positive deviation शो करते हैं सॉल्यूशन, ठीक है, the solution which show large positive deviation to form minimum boiling azeotropic mixture. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आता है कि एग्जाम्पल देगा आपसे और पूछेगा वो कौन सी डेविएशन दिखाएगा, तो लिखेंगे positive deviation, और फिर पूछेगा आपसे ये किस प्रकार का एजियोट्रॉपिक मिक्सचर बनाएगा, तो बताना मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉपिक मिक्सचर बनाएगा ये, राइट। तो आपसे आपको यहाँ से पूछ सकता है, या डेफिनेशन, या इसमें डिफरेंस पूछ सकता है, what is the difference between ideal and non ideal. तो फिर आपको डिफरेंस लिखना होगा, तीन तीन डिफरेंस आप लिख देना ideal solution में और non ideal solution में, राइट। आता है हमारा negative deviation, Raoult law negative deviation. तो if the vapour pressure of the solution is lower than the predicted by the Raoult's law, this type of solution show negative deviation. आ रहा है, यदि वेपर प्रेशर जितना राउल्ट लॉ ने प्रिडिक्ट किया था उससे कम आता है तो वो सॉल्यूशन हमारे नेगेटिव डेविएशन शो करेंगे। जैसे पानी में डालिए H N O three, H C L डालिए, या फिर क्लोरोफॉर्म डाइएथिल ईथर का जो मिक्सचर होता है, ये सारी चीज़ें क्या शो करती हैं हमारी, ये सारी चीज़ें शो करती हैं नेगेटिव डेविएशन, ठीक है, negative deviation. Chloroform plus acetone और फिनॉल प्लस एनिलीन भी क्या है, नेगेटिव डेविएशन दिखाते हैं। अब रीज़न क्या होता है नेगेटिव डेविएशन का, कि रीज़न ये होता है कि इसमें it is due to the intermolecular force of attraction between A A molecule and B B molecule, यानी ए और ए के बीच के मॉलिक्यूल जो हैं और बी और बी के बीच में वो लेस होता है। पहले मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है, लेकिन जब दोनों को मिक्स कर देते हैं तो ए बी के बीच जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ज़्यादा हो जाएगा। मतलब पहले फिनॉल फिनॉल के बीच और एनिलीन एनिलीन के बीच अलग अलग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा है, कम है, लेकिन जब दोनों को मिला दिया तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ गया। जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ गया तो क्या होगा, वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, वो डिक्रीज हो जाएगा, यानी उसकी वेपर में जाने की टेंडेंसी कम हो जाएगी क्योंकि उनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ गया, जिससे शो करेंगे नेगेटिव डेविएशन। और जब नेगेटिव डेविएशन शो करेंगे तो <clears throat> क्या हो जाएगा, जो मिक्सचर की एंथैल्पी है वो घट जाएगी, जो वॉल्यूम है वो घट जाएगा, और जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो पहले कैसा था, कम, अब क्या है, ज़्यादा, ठीक है। तो उसकी वेपर में जाने की टेंडेंसी, जिससे वेपर प्रेशर भी घट जाएगा, और हमारा वेपर प्रेशर घटेगा तो फिर ग्राफ नीचे की तरफ आएगा ऐसे। ये ग्राफ है किसका, नेगेटिव डेविएशन का, ठीक है ना। और जो सॉल्यूशन लार्ज नेगेटिव डेविएशन दिखाते हैं राउल्ट्स लॉ से, ठीक है, वो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉपिक मिक्सचर बनाते हैं। क्या बनाते हैं? मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉपिक मिक्सचर, ठीक है। तो ये आप याद कर सकते हो, ठीक है।